पाइथन में फॉर लूप के साथ हम एल्स भी यूज़ कर सकते हैं। आपकी स्क्रीन पर एक प्रोग्राम है जिसमें मैंने एक फॉर लूप यूज़ किया हुआ है और ये वन से लेकर टेन तक स्क्रीन पर वैल्यू को डिस्प्ले करेगा और साथ में इसमें एक एल्स पार्ट भी है। तो जब हमारा फॉर लूप पूरा कंप्लीट हो जाता है तो इसके बाद एल्स पार्ट में जो आपने स्टेटमेंट लिखे हैं वो एग्जीक्यूट होते हैं। तो इस प्रोग्राम को जब मैं रन करूँगा तो हमारा आउटपुट क्या आएगा, वन से लेके टेन तक नंबर डिस्प्ले होंगे और उसके बाद जो हमने एल्स में लिखा है प्रिंट डन, इसकी वजह से डन डिस्प्ले होगा। तो मैं इसे रन करके दिखाता हूँ। देखिए जैसा हमने सोचा था वन से लेके टेन तक नंबर डिस्प्ले हो रहे हैं और उसके बाद डन डिस्प्ले हो रहा है। अब इस प्रोग्राम में मैं एक चेंज करता हूँ। मैं यहाँ पर प्रिंट आई के बाद एक कंडीशन लिख रहा हूँ और मैंने यहाँ पर लिखा है if I equal to equal to five और ब्रेक। तो इस फॉर लूप में जैसे ही आई की वैल्यू फाइव होगी तो हमारे प्रोग्राम का कंट्रोल ब्रेक होने की वजह से लूप से बाहर आ जाएगा। तो इस केस में क्या होगा कि वन से लेकर फाइव तक नंबर डिस्प्ले होंगे और उसके बाद हमारा प्रोग्राम का कंट्रोल लूप से बाहर आ जाएगा, तो एल्स पार्ट एग्जीक्यूट नहीं हो पाएगा। तो जब मैं इस प्रोग्राम को रन करूँगा तो फिर इसका आउटपुट कुछ ऐसा होगा, one two three four five. तो आपको ये पॉइंट याद रखना है कि अगर आप फॉर लूप के अंदर किसी कंडीशन के अंदर ब्रेक लिखते हैं और वो कंडीशन ट्रू हो जाती है तो आप पूरे लूप से बाहर आ जाते हैं और उस केस में एल्स पार्ट एग्जीक्यूट नहीं होता। अभी जैसे हमने एल्स को यूज़ किया हुआ है फॉर लूप के साथ, हम वाइल लूप के साथ भी एल्स यूज़ कर सकते हैं। वाइल के साथ जब हम एल्स को यूज़ करते हैं तो पहले वाइल लूप पूरा रन होगा, वन से लेकर टेन तक ये डिस्प्ले करेगा और जब वाइल लूप में लिखी हुई कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, यानी जिस केस में आई की वैल्यू इलेवन है और कंडीशन फॉल्स है, तब हम एल्स पार्ट पर आएँगे और एल्स पार्ट में जो भी लिखा हुआ है वो रन हो जाएगा। तो हमारा आउटपुट आएगा वन से लेकर टेन तक और उसके बाद डन। वन से लेकर टेन तक देखिए डिस्प्ले हो रहा है और उसके बाद जो हमने एल्स में लिखा था डन, वो डिस्प्ले हो गया। और वाइल लूप के साथ भी हम कोई कंडीशन के साथ ब्रेक लिख सकते हैं। देखिए अगर मैं यहाँ पर ये कंडीशन लिख देता if I equal to equal to five और इसके नीचे मैं लिख रहा हूँ ब्रेक, तो वन से लेकर फाइव तक तो नंबर हमारा डिस्प्ले हो जाएगा, लेकिन जिस केस में आई की वैल्यू फाइव है और कंडीशन ट्रू होगी तो हम ब्रेक स्टेटमेंट पे पहुंचेंगे और हमारा कंट्रोल लूप से बाहर आ जाएगा। तो इस प्रोग्राम को अगर मैं रन करूँगा तो मेरा output one two three four five आएगा। तो वाइल लूप में लिखी हुई कंडीशन जब तक ट्रू होती है तब तक हमारा वाइल लूप रन होता है और जब वाइल लूप की कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो हम एल्स पार्ट पर आते हैं। लेकिन अगर वाइल लूप के अंदर ब्रेक स्टेटमेंट है और हम लूप को बिना कंप्लीट किए हुए ही जंप कर जाते हैं तो हम पूरे लूप से बाहर आ जाएँगे और उस केस में एल्स काम नहीं करेगा।